वेलकम टू टॉनी गाडन दोस्तों टॉनी गाडन में आप सभी का स्वागत है मेरे दोस्तों तो आज मैं सिखाऊंगा आपको कि कठल के बीच से पौधे कैसे तैयार करें तो उसके लिए आपको पका कठल लेना है यानि जैक फूरूट और पका हुआ जैक फूरूट का सीट को आपको निकाल लेना है बीच को आपको कलेक कर लेना देखिए मैंने किस तरीके से कलेक किया है इसी तरीके से आपको बीच को कलेक कर लेना है और इसमें बहुत मीठास होता है इसके लिए आपको पानी से धोलेना होगा बीच को अच्छे से देखिए मैं किस तरीके से वा दोस्तो इसको आप तैयार होने में दो तीन दिन लग जाएगा दोस्तो देखिए ये दो तीन दिन बात का रिजल्ट है दोस्तो ये देखिए आप चार दिन भी रख सकते हैं ये सुख चुका पुरा भीच अब चलिए मैं इसे लगाना सिखाऊंगा आपको किस तरीके से लग जाएगा आपको सभी तरह के पौदे मिलेंगे बंसाई बनाना भी सिखाया है मैंने ये टॉनी गाडन है दोस्तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए ताकि आपको नोडिफिकेशन मिलता रहेगा तो बीच को अच्छे से लगा लेना है देखिए मैंने लगा लिया अब इस मिलता रहेगा तो अब इसमें आपको पानी अपलाई करना है देखिए वाटर जो अच्छे से मैंने डाल दिया है अब चलिए कुछ दिन बाद मिलते है ये देखिए ये पूरा दस दिन का रिजल्ट है दोस्तों दस दिन बाद इतना बड़ा पौदा मेरा बीच से बाहर आ देखिए ये 20 दिनों का रिजल्ट है दोस्तों पौदा बढ़ने लगा अभी इस पौदे को आप कहीं भी लगा सकते हैं इसे ग्राब भी कर सकते हैं ये देखिए पौदा मेरा एक महिना का पुरा हो चुका है और नीचे देखिए दो चार पौदे फिर से निकल रहे हैं ज क्योंकि पानी में कुछ भी सर चुका है दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा और पौदे बनाने मैंने आपको सिखाया तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों